अब हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल के बारे में कि पिछले पाँच साल में कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट वगैरह में कैसी ग्रोथ आई है, उसके लिए पिछले पाँच साल कंपनी का फाइनेंशियल डेटा चेक करते हैं। सबसे पहले देखें कंपनी का रेवेन्यू, तो 2020 में कंपनी में थे 7000 करोड़ के आसपास, फिर 2021 में कम हो गए। फिर देखें तो 2022, 23 और 24 में कंपनी काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है। 2022 में छियालीस सौ करोड़ पे, 2023 में 8600 करोड़ पे और 2024 में ठीक ठाक कंपनी के 7000 करोड़ के आसपास रेवेन्यू आए हैं। तो कंपनी काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है। 2023 में जो कंपनी का एकदम से बूम आया 8600 करोड़ का, ये mainly company industrial gas supply start किया था, कंपनी का नया टर्मिनल स्टार्ट हुआ था, तो वहाँ से कंपनी ने काफ़ी अच्छा बिजनेस किया था। लेकिन फिर अभी देखें तो 7000 करोड़ के आसपास ठीक ठाक कंपनी का रेवेन्यू 2024 में भी आ गया है। उसके बाद करें कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो कंपनी अच्छा खासा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन मैनेज कर रही है। 2020 को तो हम छोड़ दें क्योंकि कोरोना टाइम था, लेकिन उसके बाद देखें तो 10%, 12%, 2024 में 13% तक भी आ गया है। तो 10% की एवरेज से पाँच साल की कंपनी काफ़ी अच्छा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन मैनेज कर रही है अपने इंडस्ट्री के हिसाब से। तो ठीक ठाक कंपनी का बिजनेस है, प्रॉफिटेबिलिटी भी ठीक है। फिर बात करें नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट काफ़ी अच्छे से इंक्रीज हुआ कंपनी का। बात करें 2021 से अगर डेटा देख लें तो 250 करोड़, फिर 385 करोड़, 2024 में 672 करोड़, तो काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट कंपनी के बात करें तो नेट प्रॉफिट में आई है। क्योंकि 2024 देखें तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ गया, उस वजह से कंपनी का एकदम से अच्छा कंपनी का नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हो गया है। तो दोनों ही चीज़ें कंपनी अच्छे से मैनेज करके चल रही है, प्रॉफिटेबिलिटी भी और सेल्स भी। फिर बात करें फ्री कैश फ्लो की, तो क्योंकि कंपनी अभी एक्सपेंशन फेज में स्मॉल कैप कंपनी है, उसको नए नए टर्मिनल बनाने हैं, कैपेसिटी इंक्रीज करनी है, तो अभी फ्री कैश फ्लो कंपनी ज़्यादा मैनेज नहीं कर पा रही है। पाँच साल में से तीन साल तो नेगेटिव फ्री कैश फ्लो में गई है कंपनी, और दो हज़ार इक्कीस में और दो हज़ार चौबीस में कंपनी का फ्री कैश फ्लो पॉजिटिव आया भी है तो थोड़ा बहुत ही पॉजिटिव आया, बहुत ज़्यादा अभी free cash flow company manage नहीं कर पा रही है। बार बार पैसा उसको अपने बिजनेस में ही इन्वेस्ट करना पड़ रहा है जो भी प्रॉफिट कमाती है। उसके बाद कंपनी की dividend पेमेंट की, तो कंपनी तीस परसेंट पैंतीस परसेंट के आसपास की एवरेज से पिछले पाँच साल से dividend पेमेंट कर रही है, तो थोड़ा बहुत dividend कंपनी अपने इन्वेस्टर को पेमेंट कर देती है, साथ साथ ग्रोथ तो कंपनी में आ ही रही है। उसके बाद कंपनी के डेट बाय इक्विटी की, तो कंपनी का डेट बाय इक्विटी है जीरो पॉइंट सिक्स एट, यानी कि सत्तर परसेंट के आसपास कंपनी ने पैसा लोन लिया हुआ है अपने हंड्रेड परसेंट इक्विटी अगेंस्ट। तो कंपनी अभी हायर साइड पे लोन होल्ड करती है, थोड़ा सा हाई रिस्क की कंपनी तो जाती है। लेकिन बात करें कंपनी में पैसा काफ़ी अच्छा अवेलेबल है। जो कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज है वो नौ गुना, यानी कि जो हर साल उसको पैसा देना होता है एज एन इंटरेस्ट, उसका नौ गुना पैसा उसके पास अवेलेबल है। तो लोन में क्या है, मेनली इंटरेस्ट की प्रॉब्लम आती है, तो कंपनी काफ़ी अच्छे से अपने इंटरेस्ट को मैनेज कर सकती है, इतना पैसा उसके पास अवेलेबल है। फिर बात करें कंपनी के रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो पिछले पाँच साल की एवरेज कंपनी की चौदह परसेंट की है और लास्ट ईयर कंपनी जो आर ओ आर है वो भी पंद्रह परसेंट का है। तो कंपनी काफ़ी अच्छा आर ओ भी मैनेज कर रही है, यानी कि जो उसके इन्वेस्टर हैं उसके पैसे पे काफ़ी अच्छा रिटर्न कंपनी जनरेट कर रही है। तो कुल में बात करें तो काफ़ी अच्छे कंपनी के फाइनेंशियल्स हैं, अच्छा खासा कंपनी प्रॉफिट मैनेज कर रही है, डेट कंपनी को जरूर है लेकिन उसको आ, बात करें तो पेमेंट करने में काफ़ी अच्छा पैसा उसके पास अवेलेबल है। तो अच्छे और बढ़िया फाइनेंशियल कंपनी अपनी स्मॉल कैप की जो प्रोफाइल है उसके हिसाब से मैनेज कर रही है।